पाट सोला स्वामी की दादी बैठक और भोजन कक्ष के बीच कम हवादार अंधेरे गलियारी के बंध सी कोट्री में स्वामी नाथन की दादी अपने सारे सामान के साथ रहती थी। उनका सामान था पांच दर्यों, तीन चादरों, पांच दक्षियों वाला भारी भरकम बिस्तर, पटसन के रेशे का बना एक वर्गाकार बक्सा और लक्री का एक छोटा बक्सा जिसमें तामबे के सिक्के, इलाइची, लॉंग और सुपारी पड़े रहते थे। रात के भोजन के बाद स्वामिनाथन दादी के पास उनकी गोद में सिर रखे लॉंग इलाइची की गंध भरे वातावरण में अपने आख को बहुत प्रसन्न और सुरक्षित महसूस कर रहा था। बड़ी प्रसन्नता से भर कर वह बोला, ओ दादी, तुम नहीं जानती, राजम कितनी उची चीज है। उसने दादी को राजम और मनी की पहले दुश्मनी और फिर दोस्ती की कहानी कैसुनाई। तुम्हें पता है, उसके पास सच मुझ की पुलिस की वर्दी है। स्वामिनाथन बोला, सहच, उसे पुलिस की वर्दी क्यों जाएए। दादी ने पूछा, उसके पिताफ पुलिस अधीक शक हैं, वो यहां की पुलिस के सबसे बड़े अफसर हैं। दादी काफी प्रभावित हुई। उनका सच में काफी बड़ा दफ्तर होगा। उन्होंने कहा। फिर उन्होंने उन दिनों की कहानी सुनानी शुरू की जब स्वामिनाथन के दादा रौबदार सब मजिस्ट्रेट थे, जिनके दफ्तर में पुलिस वाले कांपते हुए ख खड़े होते थे। स्वामिनाथन अधीर होकर उनकी कहानी खत्म होने का इंतजार करने लगा। लेकिन दादी बोलती ही गई। इधर उधर भटकती हुई और अलग-अलग समय पर घटी घटनाओं को गड़ मड़ करती रही। बस काफी है दादी। उसने रूखे स्वर में मैं आगे बोलती हूँ कहा, मैं तुम्हें राजम के बारे में कुछ बताना चाहता हूं। जानती हो उसे गणित में कितने नमबर मिलते है। बहुत सारे नमबर मिलते होंगे, है ना? दादी ने पूछा, अरे नहीं, उसे 100 में से 90 मिलते हैं। चलो अच्छा है, लेकिन लिख्षकों को भी चकित कर देते थे। किसी सवाल का जवाब देने में वे दूसरों के मुकाबले दसवा हिस्सा वक्त लेते थे। और फिर उनके जवाब इतने शानदार होते थे कि कभी-कभी उनके अध्यापक उन्हें 200 नंबर तक दे देते थे। जब उन्होंने M.A. किया तो उन्हीं इतना बड़ा मेडल मिला था। मैं कई सालों तक उसे गले में पहनती रही। पता नहीं मैंने कब उसे उतारा। हाँ, जब तुम्हारी बूआ पैदा हुई। नहीं, तुम्हारी बूआ नहीं, तुम्हारे पिता। याद आया तब बच का है? मैंने वह तुम्हारी बुवा को दिया और उस बेवकूफ ने उसे गलवा कर चार चूणियां बनवाली और वह भी इतनी मामूली सी चूणियां की. मैं हमेशा कहती रही हूँ कि हमारी परिवार में उस जैसा महामूर्क कोई नहीं और अब बस भी करो दादी, तुम बे शेर मारा था? सच, बड़ा बहादूर लड़का है. तुम ये बात मुझे खुश करने के लिए कह रही हो, तुम्हें यकीन नहीं हुआ होगा. स्वामिनात्र ने बड़े उत्साह से कहानी शुरू की. राजम के पिता एक जंगल में डेरा डाले हुए थे. राजम उनके साथ था. अचानक दो शेर उन पर जप्टे और एक ने पीछे से हमला करके पिता को गिरा दिया. दूसरे ने राजम का पीछा किया. राजम एक जाड़ी के पीछे चुप गया और वहीं से गोली चला कर श हो गई? उसने कहानी खत्म होने पर पूछा. नहीं बेटा सुन रही हूँ. अचा बताओ, कितने शेर आये थे? दो शेर राजम पर जप्ते थे. दादी ने जवाब दिया. स्वामिनातन दादी के गलत जवाब से चिड़ गया. मैं तुम्हें इतनी जरूरी बातें बता रह हो. अब मैं तुम्हें कुछ नहीं बताओंगा. मैं जानता हूँ, तुम क्यों ऐसा कर रही हो? तुम राजम को पसंद नहीं करती. नहीं नहीं, वह तो बहुत प्यारा लड़का है. दादी ने बड़े विश्वास से कहा जब कि उसने राजम को देखा तक नहीं था. स्वा पर में मिठाज भर कर कहा. स्वामिनाथन को इससे खुशी हुई, लेकिन उसने चेतावनी के तौर पर जोड़ा. जो भी उसे जूट कहेगा, वो उसे गोली मार देगा. दादी ने इसका समर्थन किया और हरीशंद की कहानी सुनाने की बात कही, जिसने वचन का पालन करने क के लिए सिंगहासन पत्नी और बच्चे को खो दिया. सच बोलने और वचन का पालन करने के कारण अंत में उसे सब कुछ वापस मिल गया. उसने कहानी आधी ही सुनाई थी कि स्वामिनाथन खराटे लेने लगा. दादी भी रुक-रुक कर बोलने लगी, फिर वह भी सो गए. को में यहाँ ही।